नमस्कार दोस्तों, फिर से एक बार स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों आज की इस वीडियो में आपसे General Knowledge के कुछ महत्वपूर्ण सवाल पूछे जाएंगे जिनका जवाब आपको नीचे comment बॉक्स में देना है। दोस्तों ये सवाल आपके लिए काफ़ी नॉलेजफुल होंगे, तो आप इस वीडियो को पूरा देखते रहिए। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस जरूर कर लें, जिससे कि नई नई वीडियो आपको रोज़ सबसे पहले देखने को मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारा पहला सवाल है, भारत के किस राज्य में सबसे कम जिले हैं? दोस्तों इसका आंसर अगर आप पहले से जानते हैं तो comment बॉक्स में अपना आंसर comment करें। इसके लिए आपको दिए जाएंगे पाँच सेकंड। अगर आपको ज़्यादा वक्त चाहिए तो वीडियो को रोक सकते हो, लेकिन दोस्तों comment जरूर करें जिससे आपकी प्रैक्टिस होती रहेगी। इसका सही आंसर है गोवा राज्य में। दूसरा सवाल है, साइकिल का आविष्कार किसने किया था? इसका सही आंसर है मैकमिलन ने। तीसरा सवाल है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी को भारत रत्न कब दिया गया था? दोस्तों बहुत इंटरेस्टिंग और नॉलेजफुल सवाल है इस वीडियो में, तो आप इस वीडियो को पूरा देखें, बिल्कुल भी स्किप ना करें, क्योंकि इस वीडियो से आपको काफ़ी जानकारी मिलने वाली है। इसका सही आंसर है सन उन्नीस सौ नब्बे में। चौथा सवाल है, भारत में अंग्रेजों ने सबसे पहले किसे फांसी दी थी? दोस्तों अभी तक आपने एक भी सवाल का जवाब comment नहीं किया है तो अपना जवाब comment जरूर करें। इसका सही आंसर है खुदीराम बोस जी को। पांचवा सवाल है, भारत में जनगणना कितने वर्षों के अंतराल पर की जाती है? इसका सही आंसर है दस वर्षों के अंतराल पर। छठवां सवाल है, कटहल किस राज्य का राजकीय फल है? इसका सही आंसर है केरल राज्य का। सातवां सवाल है, चींटी के काटने पर उसके मुंह से कौन सा अम्ल निकलता है? दोस्तों हमारी वीडियो से अगर आपको थोड़ी सी भी नॉलेज मिले तो हमारी वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में व्हाट्सएप पर, सोशल मीडिया पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे आपके दोस्तों को भी थोड़ी नॉलेज मिल जाएगी।
इसका सही आंसर है फॉर्मिक अम्ल। आठवां सवाल है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी के पिताजी का क्या नाम था? दोस्तों आंसर देखने से पहले आंसर comment कर दें, बाद में आंसर देखा करें जिससे आपकी प्रैक्टिस होगी। इसका सही आंसर है रामजी मलोजी सकपाल। नौवां सवाल है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी का जन्म कब और कहां हुआ था? दोस्तों इसी तरह की इंटरेस्टिंग और नॉलेजफुल वीडियो रोज सबसे पहले देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस जरूर कर लें, जिससे कि नई नई वीडियो आपको रोज सबसे पहले देखने को मिलती रहें। इसका सही आंसर है दोस्तों डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी का जन्म 14 अप्रैल सन अठारह सौ इक्यानवे में महू, मध्य प्रांत, ब्रिटिश भारत में हुआ था, जब भारत में ब्रिटिश शासन था। लेकिन अब उस जगह को डॉक्टर अंबेडकर नगर, मध्य प्रदेश, भारत के नाम से जाना जाता है। दसवां सवाल है, जंग लगने से लोहे के वजन पर क्या फर्क पड़ता है? इसका सही आंसर है वजन बढ़ता है। तो दोस्तों आप इनमें से कितने आंसर सही दे पाए हमें comment बॉक्स में ज़रूर बताएं। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, इससे भी अच्छी नॉलेजफुल वीडियो आपके लिए लेकर आएंगे। तो जब तक चैनल से जुड़े रहें, खुश रहें, मुस्कुराते रहें। जय हिंद, जय भारत।